हवा महल में आज प्रस्तुत है मेवा राम गुप्त द्वारा लिखित और पुरुशोत्तम दार्वेकर द्वारा निर्देशित नाटि का बलिदान अब हिए कि आपको अजाद है और टेरे बाप का नाम स्वाधी तेरी जाती घरती तेरा घर जेल खाना तुझे मालूम है कि तु किसकी आजालत में खड़ा है एक घुलाम की अजालत में क्या तुने अपने आपको आजाद और मुझे घुलाम बताया ठीक बताया तुझे मालूम हो कि तु बनारस के फस्ट क्लास मजिस्टेट खरेगाट के आदालत में खड़ा है जो किसी को माफ नहीं करता है ओ परवा नहीं देख तेरी उम्र पढ़ने लिखने की है जेल जाने से तेरी जिन्दे की खराब हो जाएगा पर क्या करूँ? माफी मांग ले किस बात की? तुने सत्यागरे आंदोलन में भाग लिया है बगावत का जंडा उठाया है गांदी जी की जै बोली है या जुर्म है या बगावत है तेरे बगावत मेरा पेशा है और माफी मांगना मैं जानता नहीं अच्छा तो तू पेशेवर बागी है और जेल जाने से भी नहीं डरता बुजदिलों को ही सदा मौत से डरते देखा गो सौबार उन्हें रोजी मरते देखा बागी को फॉरण जेल भेड़ दिया जाए महत्मकादी की जै भारत माता की जै बंते बहुत हो मैंने मजिस्ट्रेट खरेगाट को अपना नाम आजाद और अपना घर जेल खाना और अपना पेशा बगावत बताया आजाद अब बागी बनकर आजाद रहेगा और वो जेल को अपना घर कभी नहीं बनाएगा भाईयो जानने से पहले चंदर शेकर आजाद का ये गाना भी तो सुनते जाओ बारत न रह सकेगा हर्गिस गुलाम खाना आजाद होगा होगा आता है वो जमाना सुन खोलने लगा है हिंदो सतानियों का इस पस्त हिम्मती का होगा कहां ठिकाना इस पस्त हिम्मती का यूबे जुबान बनकर खामोश न रहेंगे कर देंगे जालिमों का सब बंद जुल्म धाना परवाहब किसे है इस जेल और दमन की एक खेल हो गया है फांसी पे जूल जाना कोमी ती रंगे जंडे पर दिल फिदा है अपना भारत ने वासी सारे गाते हैं ये तराना भारत ने वासी सारे भारत के हम हैं बच्चे भारत वतन हमारा भारत के वासीते हैं मन्जूर सरकटाना भारत के वासीते हैं मन्जूर सरकटाना चानडे वासीते हो हैं ऐख अधिए आजये अधिए कामरेड आजाद पहले एक प्याला गरम गरम चाय पी ली जाए फिर गरम गरम बातं की जाएं हम गरम दल के याद्बी जो ठैरे आज़े हैं गरम चाय और गरम बातंगं हम बहुत पसंद करते हैं चाय में चीनी मुझे आदिक चाहिए अच्छी बात है अपने हाथ से जितनी चाहू मिला लो तुम चाय में चीनी मिलाओ और मैं तुम्हें अपने दल में मिलाओं चीनी तो मिल गई अब दल से मिलाई यह श्री प्रणवेश चटर जी की सिफारिश पर मैं तुम्हें खृंतिकारी पार्टी का कामरेड मनमतनाजी गुप्त को विश्वास दिलाता हूँ कि गुल्शन परस्तु हूँ मुझे गुल ही नहीं अजीज कांटों से भी निबाह किये जा रहा हूँ है आजाद कांटों पर सिर्फ चलेगा ही नहीं वो उन पर दोड़ेगा बड़ा अच्छा शेर सुनाया तुमने तुम सिर्फ आजाद ही नहीं शेर दिल भी हो कामरेड आजाद एक बात ये याद रखना बताए तुम्हें नाम, चाम, डाम से नहीं सिर्फ काम से मतलब होगा समझे कामरेड समझाई ये तो समझो करांतिकारी अपना नाम नहीं चाहता वो चाम यानि सुरा और सुन्दरी से दूर रहता है और वो दाम यानि धन भी नहीं चाहता पार्टी का काम करते हुए अंजान मर जाना चाहता है देश पर मर जाना ही उसका लक्ष होता है मन्जूर है गुपत जी, मैं गुपत रहकर ये काम करूंगा और मरूंगा, मुझे और कुछ नहीं चाहिए जब तुम क्रान्तिकारी पार्टी का काम करोगे, तो सरकार खुश होकर तुम्हें जेल का महामान बना सकती है काले पानी की सेर भी करा सकती है तुम्हें फांसी का हार भी भेट कर सकती है तुम कौन सा उफार लेना चाहोगे फांसी का हार यार बड़े लालची निकले हार का ही उफार जाया है शहीद होकर सीधे स्वर्ग जाना चाहते होगे है शायर ने ठीक ही कहा है आए पुखता कारे उल्फत, खुश्यार डिगन जाना, मेरा जे आशिका है इस दार और रसन में जब से सुना है हमने, मरने का नाम जिन्दगी है, सर से कफन लपेटे, कातिल को ढूंगते हैं खुब खुब बहुत खुब, सर पर कफन बांद लो, खुदा हाफिस खुदा हाफिस वो खतरनाग चालाग और गजब का निशान बाद हुजूँ तो वाट इसलिए पंदित जी उसके सर के उपर तीस हजार रुपए का भारी इनाम है पंदित तुम उसे मुड़ा ही पकड़ कर ले आते तो भी हम तुम को तीस हजार रुपए का इनाम दे देता कप्तान साब ने ये बात खूब कई लेकिन हुजूर वो अपनी जगा पर मिलता ही कब है पता नहीं उसे हम लोगों की गंद कहां से मिल जाती है वो उसका गरम बिस्तर तक मिलता है मगर वही नहीं मिलता कप्तान साब ने ठीक ही कहा है कि आजाद कनिंग के साथ क्विक भी है बागी राम परसाद ने जबी तो उसे क्विक सिल्वर कहा करते थे काको रिटेन डकेती में उसका काम देखकर उस बागी ने उसे ये नाम दिया था और राम परसाद के साथ उसने और भी राजनितिक डकेतियं डाली थी वे पैशेवर नहीं बलके पैदाईशी बागी है नहीं जुटला थिया है I know that He is a devil I tell you my boys Yes, I know और हुज़ूर गवर करें 30 October 1928 को साइमन कमिशन लाहर पहुचता है Yes लाला लश्पत राय जलूस लेकर उसे काले जंडे दिखाते हैं Yes Saunders उन्हें लाटियों से घायल कराते है Yes लाला जी 17 November को मारे जाते हैं और ठीक 17 December को आज़ाद भगस सिंग सुगदेव और राजगुरू के हाथों उन्हें कतल करा देता है Yeah, I know it ये भी तो इंस्पेक्टर साब बताईएगी इसके बाद ही ठीक 8 April 1929 को आज़ाद दिल्ली असेंबली में भगस सिंग और बटके शुर्दत के हाथों दो बम चुडवा देता है दोनों गिरफतार होकर रह जाते हैं लेकिन आज़ाद मौके से गायब हो जाता है पंजाब की पुलिस तापती रह जाती है कफ्तान साहब What do you mean पंदेग? What do you mean by all this? You mean के पंजाब की पुलिस की तरह यूपी की पुलिस भी खतरनाख बागी को पकड़ने में नाकाम रहेगी? What do you mean? और हमारा ये इलहाबाद में आकर घेरा डालना यूसलिस हो जाएगा? कफ्तान साहब नाट बाबर को निराश होने के आवशकता नहीं हमारे मुखबर वो ही हैं जो आजाब के साथी हैं उनकी सूचना पर ही तो हम लोग इलहाबाद आए हैं और वे उन्हें जहां भी मिलेगा वे हमें फॉरण सूचना देंगे हुजूर मैं भी यही बात कहना चाहता हूं कि मेरे मुखबर की बात जूट नहीं हो सकती घर का बेदी लंका डाय वाली बात सही हो कर रहेगी उसके साथी उसे पगडा देंगे येस येस तास बूट बड़ उसके साथियों को मुखबर बना लेने का ये काम आप दोनों ने जो किया वो बहुत कमाल का काम किया वंडर्फुल काम किया आई नो देट गॉड में हेल्प यू और देट्स आल माई बॉस जो में गो थैंक यू थैंक यू थैंक यू हैलो हैलो मैं पंडी शंबुनाती बोल रहा हूं हैलो कौन क्या कहा अरभी जोर से बोलियो कुछ सुना इंदे रहा है हैलो अरे अच्छा आप ही है क्या ख़बर है कुछ पता चला क्या कहा साथी के साथ अलफेट पार्क में बस अभी आया फत्रे आज पत्रे ऐस अच्टाइस फरवरी 1921 अच्छ रहा है तेरी ही तो रहा देख रहा है तहम है ड्राइवर ड्राइवर दर्रों जल्दे क्विक चलो अल्फेट बार्क कप्तान साप, वो देगे, आजाद पेड़ के लिचे बैठा, अपने साथ ही उसे बाते कर रहा है, उसने अभी हमें देखा नहीं है, येस, वेरी कॉट, आज बगड़ा जाएगा, देखो, जाओ लो तरव से पार को केर लो, हरी अप, and be cautious everybody, get away, ठीक हुजू, आप पेड़ के पीछे से फायर करें, येस, you get away, आजाद, कफ्तान नाट पाबर, आपकी पिस्तोल से, तुझे अब, वेल्चम करता है, है, पुलिस, राज, भाग दो, हाँ, माल लोड, वेरी गुड, लगता है, मर गया है, वेरी गुड, लगता है, मर गया है, वेर्डर्फुल शोट, अन्ना तुझे अभी खादम किया दता हूँ, तू भगभगा मुझे डराना चाहता है, मूब बन कर, फायर, जवानो, फायर, फायर, शाबास, वाली भीतार, घजार काफी घायर हो चुका है, इधर से अब कोई गोली नहीं आ रही है, शायर बर भी गया हूँ, लेकिन उसक क्या हूँ, वाट, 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 प्लीज, मेरा हाथ चुट या, वो, कप्तान साहब है, वो, इंस्पेक्टर विशो शरीम का बागी ने मुँ ही तोड डाला, अही, अभी तक, क्या आजाज जिन्दा है, छिप-छिप के गोलिय चलाने वारे मुष्दिलो, कहीं तुमने खुलकर सामने आकर आजाद का मुखाला किया होता, अब तो मेरे पास सिर्फ एक ही गोली बची है, पिस्तॉल खाली हो चुगा है, वो मेरे जीवन साथी पिस्तॉल, मेरी कनपटी से लगकर मुझे प्यार कर ले, और मुझे भारत म आजादा की गोद में, हमेशा हमेशा की नीन सुला दे, वंदे मातरम् बलिदान, हवा महल के अंतरवत अभियाग ने मेवा राम गुप्त द्वारा लिखित ये नाटिका सुनी, कलाकार थे जी एम दुर्रानी, वीनु महेंडर, सैयद एहमद अली, एम एल कौर, गोविंद शर्मा, कमलाकर दाते और राज जोशी, धोनी संयोजक मनोहर्सावे औ प्रस्तुत करता, पुरुश्वतम दार्वेकर